हेलो एवरीवन, सो हमारी आज की जो क्लास है ये है क्लास 11th का चैप्टर जिसका नाम है Ranga's marriage. क्या नाम है हमारे चैप्टर का? Ranga's marriage नाम है। और इससे पहले हम दी एड्रेस चैप्टर कर चुके हैं, वो हमारा कंप्लीट हो गया था और ये नेक्स्ट चैप्टर है जो हम आज के लेक्चर में करने वाले हैं। ठीक है, सो, शुरू कर देते हैं। बेसिकली इसमें क्या होगा कि इस चैप्टर की अगर मैं आपको एक समरी बताऊं, समरी नहीं या फिर थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन दूं, तो ये जो स्टोरी है वो कहाँ रिवॉल्व करेगी? ये जो स्टोरी है वो रिवॉल्व करेगी रंगा नाम का एक कैरेक्टर है जो कि है एक अकाउंटेंट का बेटा। क्या है वो बंदा? अकाउंटेंट का बेटा है और इसके चारों तरफ ये स्टोरी रिवॉल्व करेगी जो कि गया था शहर। उसको क्या अपॉर्चुनिटी मिली थी? उसको अपॉर्चुनिटी मिली थी कि भाई वो शहर जाकर पढ़ाई कर सके। तो अब वो आया है शहर से पढ़ लिख कर वापस, और शहर से पढ़ लिख कर वापस आने के बाद कैसे हमारे जो राइटर हैं वो क्या करेंगे, उसका नजरिया बदलता हुआ दिखाएंगे हमें शादी को लेके। परसेप्शन जो है शादी को लेके रंगा का, परसेप्शन ऑफ रंगा, ठीक है, शादी को लेकर वो कैसे बदलता है तो वो हम देखेंगे। बड़े मजे आने वाले हैं आपको, अलग-अलग फनी इंस्टेंसेस भी हमें मिलेंगे स्टोरी के अंदर, जिससे आप स्टोरी से पक्के तरीके से रहोगे एकदम जुड़े हुए फेविकॉल के जोड़ की तरह। सो देखो क्या बात की गई है यहाँ पे। अरे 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 ये क्या हो गया? Wait wait wait, yes see, शुरू करते हैं कि रंगा द अकाउंटेंट सन, रंगा जो कि अकाउंटेंट का बेटा है, is one of the rare breed among the village. वो क्या है? एक बहुत ही रेयर, मतलब कम पाए जाने वाला वंश है एक तरीके का गांव का। ऐसा क्यों कहा गया है? क्योंकि वो गया था who has been to the city to pursue his studies. वो इतना रेयर ब्रीड क्यों है? क्योंकि वो गया था शहर पढ़ाई करने के लिए, इसलिए गांव में जो है बहुत कम लोग होते हैं जो शहर जाते हैं पढ़ाई करने के लिए। When he returns to his village from the city of Bangalore, the crowds mill around his house to see whether he has changed or not. अब मैं आपको बताऊंगी कि जब वो आया वहां से, तो ये क्या कह रहे हैं, when he returns to his village, जब वो अपने गांव वापस आता है शहर बैंगलोर से, तो जो भीड़ होती है मिल अराउंड his house, मतलब कि आप देखो जैसे इकट्ठी हो जाती है ना बच्चे, कोई भी नया आदमी आता है तो उसके पीछे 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 शहर से आते हैं तो घूमने लग जाते हैं, पीछे पीछे दौड़ने लग जाते हैं। तो वैसे भी रंगा को एकदम सेलिब्रिटी वाली फीलिंग आ रही थी यहाँ पे, और सारी भीड़ जो है वो रंगा के घर के चारों तरफ इकट्ठी हो गई ये देखने के लिए कि क्या उसमें कोई बदलाव आया है या नहीं आया। His ideas about marriage are now quite different, और उसके जो विचार थे शादी को लेके वो अब कुछ अलग तरीके के हो गए थे। और आर दे कि भाई यहाँ पर ये जानना चाहते थे सभी लोग कि उसकी शादी को लेके विचार जो है वो बदले थे या नहीं बदले थे, या क्या विचार हो गए थे उसके। ठीक है, स्टोरी थोड़ी सी आपको समझ में आई कि किस चीज की चारों तरफ स्टोरी जो है वो रिवॉल्व करने वाली है। ठीक है बच्चों, तो शुरू करते हैं हमारा चैप्टर। अब इसमें ना आपको थोड़े से साउथ इंडियन टर्म्स भी सुनने को मिलेंगे, जो कन्नड़ और तमिल और इन सभी लैंग्वेजेस में होते हैं वो टर्म्स हमें सुनने को मिलेंगे, लेकिन हम बताएँगे उसका मतलब आपको कि होता क्या है, तो बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, शुरू करें तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि रंगा जो है अकाउंटेंट का बेटा था और ये सब हमने देख लिया। So when you see this title, जब तुम ये टाइटल देखते हो तो सम ऑफ यू मे आस्क, तुम में से कुछ लोग जो है वो क्या पूछोगे, Ranga's marriage, रंगा की शादी, ये किस तरीके का टाइटल हुआ। ठीक है, why not Ranganath विवाह, रंगनाथ जो उसका पूरा नाम है तो ऐसे क्यों नहीं, और विवाह क्या है, विवाह मतलब शादी, और रंगनाथा विजया, रंगनाथा या फिर रंगनाथा विजया क्यों नहीं है इसका नाम, ये आप जरूर पूछोगे। विजया मतलब क्या होता है, विजया मतलब होता है विक्ट्री। कह रहे इस तरीके के नाम जो है वो आप क्यों नहीं रखे, ये Ranga's marriage जो है वो किस तरीके का नाम यहाँ पर लाकर अपने रख दिया। सो वेल यस, सो कहता है तो हाँ, I know I could have used some other mouth filling one. वो कह रहा है कि मुझे पता है मैं यहाँ पर कुछ और बड़े बड़े बढ़िया बढ़िया और कुछ अच्छे अच्छे माउथ फिलिंग मतलब बहुत अच्छे अच्छे जो है मैं यूज कर सकता था, जैसे कि जगन्नाथ विजय और गिरिराज कल्याण। अब गिरिराज यहाँ पर क्या होता है, गिरिजा कल्याणा, गिरिजा यहाँ पर एक फीमेल के लिए यूज होता है। ठीक है, यहाँ पर एक फीमेल के लिए जो है गिरिजा यूज किया गया है। और कल्याणा जो है, कल्याणा बोलते हैं ब्यूटीफुल को, कल्याणा किसे बोलते हैं, ब्यूटीफुल को यहाँ पर बोलते हैं। ठीक है, तो हमें समझ में आया कि भाई हो सकता है कि गिरिजा कल्याण इस तरीके का नाम क्यों नहीं रखा, मतलब कुछ भी नाम रख सकते थे। But then this is not about Jagannatha's victory, ना ही तो ये चैप्टर है जगन्नाथ की विजय के बारे में और ना ही गिरिजा की शादी के बारे में, तो मैं ऐसे नाम क्यों रखता। It is about our own Ranga's marriage. अरे भाई ये तो हमारे खुद के रंगा की शादी के बारे में है chapter, and has no fancy title, और इसीलिए अपना ही बेटा है, अपना ही है ये तो, ये जो शहर जाके आ रही है तो अपना ही बेटा है, ऐसे ऐसे बोलते हैं ना, बहुत लोग फेंकते हैं ना, वैसा वाला, ठीक है। तो कह रहे हैं कि इसीलिए मैंने कोई फैंसी टाइटल नहीं दिया, अपना ही तो लड़का है, उसके लिए ही तो बताना है, उसकी मैरिज के बारे में बताना है। होसाहाली इज आवर विलेज, विलेज का नाम याद रखना क्या है, होसाहाली नाम है, ठीक है। You must have heard of it, तुमने इसके बारे में सुना ही होगा, ठीक है। जैसे शाहरुख खान का कौन सा डायलॉग है, क्या नाम था उसका, मैं तो भूल भी गई, ठीक है। आप मुझे कमेंट करके बताओ कि शाहरुख खान के नाम क्या था, वो कहता है ना, नाम तो सुना ही होगा। सो, हाँ, नो व्हाट अ पिटी, वो कह रहा है अच्छा आपने नहीं सुना ये नाम, कितने दुख की बात है। But it is not your fault, लेकिन ये आपकी गलती नहीं है। There is no mention of it in any geography book, क्योंकि इसका कहीं पर भी कोई भी मेंशन जो है वो नहीं किया गया, मतलब कहीं पर भी नहीं बताया हुआ है इसके गांव के बारे में, किसी भी ज्योग्राफी बुक में जो है इस गांव के बारे में नहीं बताया हुआ है। दो साहिब्स इन इंग्लैंड, जो साहिब होते थे इंग्लैंड में, राइटिंग इन English, अंग्रेजी में लिखते थे, and probably do not know, और हो सकता है कि नहीं जानते थे, that such a place exists and so make no mention of it, कि ऐसी कोई जगह जो है वो एग्जिस्ट करती है, इसीलिए उन्होंने इसका कोई भी जो जिक्र है वो नहीं किया, ठीक है। सो यहां पर आगे बढ़ते हैं हम, यस। उसके बाद our own people to forget about it, हमारे खुद के लोग जो हैं वो इसके बारे में भूल जाते हैं। You know how it is, they are like a flock of sheep, और आप जानते ही हैं ये किस तरीके के हैं, ये वो भेड़ चाल वाले लोग हैं। One sheep walks into a pit, अगर एक भेड़ जाकर कुएं में, गड्ढे में, पिट होता है गड्ढा, तो एक शिप जा, शीप जाकर अगर गड्ढे में गिर जाएगी, the rest blindly follow it, तो जो बाकी के होते हैं ना वो भी उसके पीछे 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 जाके गड्ढे में गिर जाती है, ये कहने की कोशिश कर रहा है। When both the sahibs in England and our own geographers have not referred to it, you can not expect the poor cartographer to remember to put it on the map, can you? क्या कह रहा है कि when both the साहिब्स, जब दोनों साहिब जो हैं इंग्लैंड के और हमारे जो खुद के जियोग्राफर्स हैं, मतलब भौगोलिक आदमी होते हैं जो इन सब चीजों के बारे में बताते हैं, जब वो इस चीज का वो मेंशन कहीं भी अगर नहीं कर रहे, you can not expect the poor cartographer, तो आप बिल्कुल एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते, कोई आशा ही नहीं रख सकते कि हमारे जो मानचित्रकार होते हैं, जो नक्शा बनाते हैं, वो बेचारे कहाँ से इसको याद रखेंगे, वो उन्हें कैसे इसको मैप में रखना याद रहेगा। कैन यू, क्या आप रख सकते हो क्या? And so there is not even the shadow of our village on any map, और इसीलिए हमारे इस गांव की परछाई भी किसी भी मैप में नहीं है। Sorry I started somewhere and then went off in another direction. माफी मांग रहा है, कह रहा है यार कहानी क्या बतानी थी, पहुँच गया मैं ज्योग्राफर्स कार्टोग्राफर्स पे। तो वो कहता है कि सॉरी सॉरी, मैंने कहाँ रंगा की मैरिज से शुरू किया था और देखो मैं कहाँ आकर अलग ही डायरेक्शन में चला गया। If the state of Mysore is to Bharatvarsha what the sweet Karigadabu is to a festival meal, then Hosahalli is to Mysore state, what the filling is to be Karigadabu. अब वो यहाँ पर क्या कहने की कोशिश कर रहा है कि if the state of Mysore is to Bharatvarsh, की जो हमारा स्टेट है मैसूर का, उसे हम क्या बुलाते हैं, भारतवर्ष। अगर उसे हम बुलाते हैं, भारतवर्ष मतलब इंडिया, अगर हम उसे बुलाते हैं यहाँ पर, तो देखो if the state of Mysore is to Bharatvarsha की अगर हम यहाँ पर क्या करते हैं कि हमारा जो मैसूर है अगर वो भारतवर्ष के लिए जाना जाता है कि वो इतना इंपॉर्टेंट है जितना कि हमारा इंडिया इंपॉर्टेंट है, ठीक है। करिगादाबू जो है वो एक फेस्टिवल मील है। करिगादाबू यहाँ पर जो है वो क्या है, एक फेस्टिवल मील है। एक सेकेंड, हाँ वो कौन सी है, ये गुंजिया जो है हम इन्हें कहते हैं। कह रहे जो करीगा दाबू एक फेस्टिवल मील है एंड फिलिंग इज करीगा दाबू, मतलब कि, अ, हम कह सकते हैं कि यहाँ पर वो कह रहे हैं is to a festival meal, then Hosahalli to Mysore state what the filling is to Karigadabu. देखो मैं समझाती हूँ आपको कि if the state of Mysore is to Bharatvarsh, अगर यहाँ पर हम कहें ही सेज कि अगर ये इतना ही इंपॉर्टेंट है कि मैसूर जितना इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है, या मैसूर हम बोलें कि पूरा भारतवर्ष के लिए जितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसके बाद इसने बोला करीगा दाबू भी उतना ही इंपॉर्टेंट है एक फेस्टिवल के लिए, होसाहली के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट क्या है, ये वाला स्वीट है, that is the Karigadabu. What I have said is absolutely true, believe me, कह रहा है जो भी मैंने कहा वो बिल्कुल सच है, मेरा यकीन करो। And I will not object to your questioning it, but I will stick to my opinion. और कह रहा है कि मेरे को कोई आपत्ति नहीं है अगर आप इस पे कोई भी सवाल उठाते हैं, लेकिन मैं अपने ओपिनियन पे, जो मेरा बयान है, जो मेरा सोचना है, मैं उस पर अडिग रहूँगा। I am not the only one who speaks glowingly of Hosahalli. मैं अकेला ही ऐसा इंसान नहीं हूँ जो होशाहली के बारे में बहुत बढ़ चढ़कर और बढ़िया तरीके से बात कर रहा है। We have a doctor in our place. अब वो बताएगा हमें एक डॉक्टर के बारे में कि हमारे यहाँ पर एक डॉक्टर भी है, उसका नाम है गुंडा भाटा। गुंडा भट्टा नाम है उसका। And he agrees with me, और वो भी मेरी बात से सहमत है।
He has been to quite a few places, वो बहुत सारी जगहों पर घूमे हैं। नो नॉट इंग्लैंड, नहीं नहीं इंग्लैंड नहीं। If anyone asks him whether he has been there, he says no Anaya. अगर कोई उनसे पूछता है कि क्या वो वहां पर गए हैं तो वो क्या बोलते हैं? वो बोलते हैं नहीं अनैया। अनैया मतलब एक बड़े इंसान को, जैसे अपने दादा बोलते हैं, भैया बोलते हैं, तो वहां पर किसी एल्डर को बुलाने के लिए अनैया बोलते हैं, ठीक है। I have left that to you, और कह रहा है कि अब मैं ये चीज जो है वो आपके ऊपर छोड़ता हूं, आपको मानना है मानो, नहीं मानना मानो, इस पे सवाल उठाना है उठाओ, नहीं उठाना है मत उठाओ। Running around like a flea pestered dog is not for me. I have seen a few places in time, though as a matter of fact he has seen many. अब वो कह रहे हैं running around like a flea pestered dog is not for me, कि मतलब एक flea pestered dog होता है ना जिसके ऊपर बहुत सारे कीड़े मकोड़े लग जाते हैं और उस डॉग को चारों तरफ से वो जो मकोड़े हैं और वो मधुमक्खी, मधुमक्खियां नहीं मक्खियां वगैरह ये इसको घेर लेती हैं। तो वो कह रहा है कि running around like a flea pestered dog, की एक फ्ली पेस्टर्ड डॉग के चारों तरफ घूमना वो मेरा नहीं है आदत। I have seen few places in my time, मैंने अपने समय में कुछ जगहें देखी हैं। As a matter of fact he has seen many, और उन्होंने भी काफी जगहें जो हैं वो देखी है। We have some mango trees in our village. कुछ आम के पेड़ भी हमारे विलेज में हैं। Come visit us and I will give you a raw mango from one of them. और वो कहता है कि आइए हमारे गांव में आइए और मैं आपको कुछ रॉ मैंगो जो है उनमें से खिलाऊंगा। Do not eat it, उसे खाइएगा नहीं। Just take a bite, केवल एक बाइट लीजिए उस मैंगो का। And the soreness is sure to go straight to your ब्रह्मांध्र। वो कह रहा है कि उसकी जो खटास है ना रॉ मैंगो की, वो मैं कह रहा हूं कि सीधे आपके वो ब्रह्म इंद्री जो होती है ना कि एकदम से उसकी खटास अंदर तक आत्मा तक पहुंच जाएगी आपके। I once took one such fruit home and a chutney was made out of it. अब वो यहां पर क्या कह रहा है कि एक बार मैं क्या गया, एक ये वाला फ्रूट लेकर घर गया और उसकी चटनी बनाई। All of us ate it, हम सबने वो चटनी खाई। And the cough we suffered from, और उसके बाद जो खांसी हमें हुई है, आफ्टर that उसके बाद it was when I went for the cough medicine, और उसके बाद मैं अपनी खांसी की दवाई लेने गया, that the doctor told me about the special quality of food. तब उस डॉक्टर ने मुझे इस फल की असली क्वालिटी के बारे में वहां पर बताया। जब मेरे को उस चटनी को खाने से खांसी हो गई तब उसने मुझे बताया उस फ्रूट की स्पेशल क्वालिटी के बारे में। Just as the mango is special so is everything else around our village. वो कह रहा है कि जितना मैंगो हमारे गांव के लिए स्पेशल है so is everything else around our village. और हमारे विलेज के चारों तरफ और भी ऐसी चीजें हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। We have a creeper growing in the ever so fine water of the village pond. Creeper मतलब इस तरीके की बेल। वो कह रहा है कि हमारे गांव में जो पॉन्ड है उसके चारों तरफ इस तरीके की बेल उगने लगी है। Its flowers are a feast to behold. कह रहे हैं उसके जो फूल हैं वो एक तरीके से फीस्ट है, मतलब दावत की तरह है अगर आप उन्हें पकड़ते हैं तो। Get two leaves from the creeper. उस क्रीपर से केवल दो पत्ते लाओ। When you go to the pond for your bath. जब आप नहाने के लिए उस वाटर बॉडी में जाओ तो वहां से दो पत्ते लाओ। And you will not have to worry about not having leaves on which to serve the afternoon meal. और उसके बाद आपको बिल्कुल भी तकलीफ लेने की जरूरत नहीं है कि दोपहर का खाना कौन से पत्तलों में लगाना है। आपने देखा होगा वहां के लोग बनाना लीव्स जो होते हैं, है ना, इन चीजों में खाना खाते हैं, प्लेट्स प्लेट्स में खाना नहीं खाते वो लोग। तो ये कितनी अच्छी चीज है ना, धोना पड़ता है ना कुछ और करना पड़ता है, उनकी वापस से खाद भी बन जाती है, बहुत अच्छा होता है ये। You will say I am rambling. अब तुम सोचोगे कि भाई मैं तो ऐसे ही लंबी लंबी बातें फेंक रहा हूं, कंफ्यूज हूं, कुछ भी बोल रहा हूं। It is always like that. ये हमेशा मेरे साथ ऐसा ही होता है। When the subject of our village comes up, जब भी बात मेरे गांव की आती है तो बच्चों मेरे साथ हमेशा ऐसा ही होता है। बट इनफ, लेकिन बहुत हुआ। If any one of you would like to visit us, अगर आप में से कोई भी हमें मिलना चाहता है, गांव आना चाहता है, ड्रॉप मी अ लाइन, केवल मुझे एक लाइन लिख के भेज देना। I will let you know where Hosahalli is and what things are like here. तो मैं आपको बता दूंगा कि होशाहली कहां पर है और वहां पर क्या-क्या चीजें जो हैं वो होंगी। The best way of getting to know a place is to visit it. Don't you agree? वो कह रहा है कि जो सबसे बढ़िया बात है किसी भी जगह की, उसको जानने के लिए क्या करना चाहिए, हमें उस जगह को घूमने जाना चाहिए। और क्या आप इस बात से सहमत हैं या नहीं हैं? आपने एक बात नोटिस की, इत, इतना इतना चैप्टर पढ़ लिया, रंगा की बात है कहीं पे भी, उसकी शादी की बात है कहीं पे भी, जो टाइटल दिया हुआ है बच्चों उसकी तो बात ही नहीं है पूरे अभी तक। वो कह रहा है ये बात कि यार ऐसा ही होता है, मैं मेरे गांव की कोई भी बात लेके आता हूं ना भाई, अलग ही लेवल में चला जाता हूं, अलग डायरेक्शंस में जाके कुछ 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 बताने लग जाता हूं। क्यों? क्योंकि हमारा होशाहली है ही ऐसा, इतना बढ़िया है, आपको क्या ही बताएं हम। ठीक है, आगे चलते हैं। What I am going to tell you is something that happened 10 years ago. अब आया है वो मुद्दे की बात पे कि जो मैं आज तुम्हें बताने जा रहा हूं, something that happened 10 years ago, जो कि आज से 10 साल पहले हुआ था। We did not have many people who knew English. हमारे पास ज्यादा लोग नहीं थे गांव में जो अंग्रेजी जानते थे उस समय। Our village accountant was the first one who had enough courage to send his son to Bangalore to study. कि हमारे गांव के जो अकाउंटेंट थे वो पहले आदमी थे जिनमें इतना साहस था कि उन्होंने अपने बच्चे को बैंगलोर पढ़ने के लिए भेजा। It is different now.
अब बदल चुका है हमारा गांव। There are many who know English, बहुत लोग हैं जो अंग्रेजी जानते हैं। During the holidays you come across them on every street talking in English. और वो कह रहा है कि छुट्टियों के समय जब होता है अपने लोग गांव वापस आते हैं तो हम तुम हर गली में ऐसे आदमी देख सकते हो जो english में बात कर रहे होंगे। Those days we did not speak in English, उन दिनों में हम लोग english english में बात नहीं करते थे। And nor did we bring an English word, और ना ही हम कोई अंग्रेजी शब्द जो है हमारी कन्नड़ भाषा के बीच में लाते थे। जैसे थोड़े थोड़े से वर्ड्स होते हैं कि अरे यार नॉर्मल वर्ड्स, जैसे फैन बोल दिया हमने, आपके पास चेंज है क्या, ऐसे वर्ड्स बोल दिए, तो कह रहे हैं ऐसे वर्ड्स भी नहीं लाते थे हम लोग english के हमारी लैंग्वेज के बीच में। What has happened is disgraceful, believe. कह रहे जो भी कुछ हुआ है ना ये बहुत ही डिसग्रेसफुल है, अच्छा नहीं है, ठीक है, उसे ये चीज़ जो है पसंद नहीं आ रही है। कह रहे पहले ही जो था ना वो ही बढ़िया था, ये जो अब हुआ है ना ये बहुत ज़्यादा डिसग्रेसफुल है और मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। यहाँ पर the other day I was in Rama Rao's house when they bought a bundle of firewood. और अगले दिन मैं कहाँ था, रामा राव के घर था, जब वो एक बंडल फायरवुड का, लकड़ी जलाते हैं ना अपन आग के लिए, तो वो यही कह रहा है कि अगले दिन मैं कहाँ था मेरे बच्चों, अगले दिन मैं था रामा राव के घर पर। When they bought a bundle of firewood, और जब वो एक बंडल ऑफ फायरवुड जो है वो लेकर आते हैं। Rama Rao's son came out to pay for it, और रामा राव का लड़का बाहर आता है पैसे देने के लिए। He asked the woman, और वो उस औरत से पूछता है, how much should I give you, मुझे तुम्हें कितने पैसे देने चाहिए। Four pice, she said, उसने कहा four pice. She said the boy told her he did not have any change and asked her to come the next morning. तो लड़के ने उसे बोला कि भाई आज मेरे पास चेंज नहीं है, तुम कल सुबह आना। The poor woman did not understand the English word change. जो बेचारी बच्ची थी, गरीब बच्ची थी, उसको पुअर वुमन सॉरी, जो महिला थी गरीब, वो बेचारी नहीं समझ पाई, नहीं इस बात को समझ पाई कि ये जो english वर्ड है चेंज, छुट्टा मांगते हैं ना अपन वो, तो वो कह रहा है कि ये चेंज जो है वर्ड उसको समझ में नहीं आया और वो बड़बड़ाते हुए, मटरिंग टू हरसेल्फ, मतलब कि बड़बड़ाते हुए वहां से चली गई। I too did not know, मेरे को भी नहीं पता था। Later when I went to Ranga's house, और उसके बाद जब मैं रंगा के घर गया और मैंने उससे पूछा, I understood what it meant, और मुझे समझ में आ गया कि उस वर्ड का मतलब क्या था। This priceless commodity the English language, ये जो मतलब हम कह सकते हैं जिसका हम कोई अमूल्य कमोडिटी एक चीज है, अंग्रेजी भाषा, was not so widespread in our village a decade ago. कह रहे हैं दस साल पहले इतनी ज्यादा फैली हुई नहीं थी हमारे गांव में ये जो भाषा है। That was why Ranga's homecoming was a great event. और इसीलिए जो रंगा का घर वापस आना एक बहुत बड़ा इवेंट बन गया था, एक मुद्दा बन गया था, एक ओकेजन बन गया था।
People rushed to his doorsteps announcing the accountant's son has come. The boy who had gone to Bangalore for his studies is here, it seems. And come, Ranga is here. Let's go and have a look. क्या कह रहा है कि रंगा का उसके घर वापस आना एक बहुत बड़े इवेंट में बदल गया था। लोग बाग भाग रहे थे रंगा के घर के दरवाजे तक, डोर स्टेप मतलब चौखट तक, ये चिल्लाते हुए कि अरे अकाउंटेंट का बेटा वापस आ गया, जो लड़का बैंगलोर गया था वो अपनी पढ़ाई पूरी कर कर वापस आ गया, ऐसा लगता है, चलो रंगा यहाँ पर है, चलो उसको देख कर आते हैं। इस तरीके की आवाजें जो है सुनाई दे रही थी और लोग भाग भाग कर उसके घर के दरवाजे पर आ गए। Attracted by the crowd, I too went and stood in the courtyard and asked. अब इतना आकर्षित हुआ मैं उस भीड़ की तरफ कि मैं भी चला गया और वहां पर कोर्टयार्ड, ये सामने का जो आंगन होता है ना, इसे कोर्टयार्ड बोलते हैं। तो वो कह रहा है इस आंगन में जाकर मैं खड़ा हो गया और मैंने पूछा, Why have all these people come? ये सब लोग यहाँ क्यों आए हैं? There is no performing monkey here. यहाँ पर कोई बंदर नहीं नाच रहा जो ये लोग यहाँ पर आए हैं। इन्हें नहीं पता था हमारे राइटर जी को। Once they realized that Ranga still had the same hands, legs, eyes and nose, the crowd melted away like a lump of sugar in a child's mouth. और वो कह रहा है कि जैसे ही उन्हें ये एहसास हुआ कि रंगा जो है उसके वही दो हाथ, दो पैर, आंखें, नाक एक जैसी है, तो क्राउड जो है वो मेल्ट हो गई। मतलब जो लोग सोच रहे थे पता नहीं क्या ही बन के आया होगा भाई, क्या क्या चेंज हो गया होगा उसमें, पढ़ाई तो करके आया है, वो सर्जरी थोड़ी करवा के आया जो कुछ और ही बन के आया होगा, ठीक है। तो वो कह रहे क्राउड जो है वो एक जैसे बच्चे के मुंह में हम टुकड़ा रख देते हैं चीनी का और वो पिघल जाती है, इस तरीके से सारी क्राउड जो है वो पिघल गई। I continued to stand there, लेकिन मैं वहीं पर खड़ा रहा। आफ्टर एवरीवन हैड गॉन, जब सभी वहां से चले गए थे तो मैंने पूछा, हाउ आर यू रंगप्पा? तो मैंने पूछा कैसे हो तुम Rangappa? Is everything well with you? क्या सब कुछ ठीक है तुम्हारे साथ? It was only then that Ranga noticed me, और ये वही केवल उसी समय रंगा ने मुझे नोटिस किया था। वो मेरे पास आया and did a namaskar respectfully saying I am all right with your blessings, और उसने मुझे नमस्कार किया और बोला कि आपकी आशीर्वाद की दया है, मतलब आपकी आशीर्वाद के कारण मैं बिल्कुल ठीक हूँ। पैर वैर छुए उसने, नमस्ते नमस्ते किया, ठीक है। I must draw your attention to this aspect of Ranga's character. अब मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा किसकी ओर, रंगा के इस कैरेक्टर की तरफ, कि ही न्यू, वह जानता था, when it would be his advantage to talk to someone and rightly assessed people's worth. अब वो यहाँ पर क्या कह रहा है कि वो ये जानता था कि कैसे It would be to his advantage to talk to someone, कि कैसे उसका एक एडवांटेज होगा किसी से भी बात करना, and rightly assessed people's worth, और कैसे वो मूल्यांकन करता था सही लोगों का। As for his namaskar to me, जिस तरीके का उसने मुझे नमस्कार किया था, he did not do it like any present day boy, उसने ऐसे नहीं किया जैसे आजकल के बच्चे करते हैं, with his head up. आजकल के बच्चे कैसे नमस्कार करते हैं, आप किसी के भी पैर छुओगे ना, मुंह तो ऐसे उठा होता है और ऐसे आधे झुक जाते हो और हल्का सा बस, हाँ मम्मी पापा पैर लगते हैं, पैर लग जाते हैं, ऐसे करते हैं ना अपन लोग। तो वो यही कह रहा है कि आजकल के जो बच्चे जैसे करते हैं ना वैसे नमस्कार नहीं किया उसने, कि उसका सर जो है वो ऊपर सूरज की तरफ है, standing stiff like a pole with joints, कि भाई मान लो एक खंबा जो है वो जॉइंट्स के साथ वहां पर बिना जॉइंट्स के खड़ा हो और ऐसे ही बस खड़ा खड़ा कह रहा है हाँ नमस्ते। Jerking his body as if it was either a wand or a walking stick, और उसकी बॉडी किस तरीके से झुकाता है जैसे कि वो एक लकड़ी हो, दुख हो रहा है उसको नीचे झुकने में। Nor did he merely fold his hand, और ना ही वो क्या करते हैं अपने हाथ जो है वो जोड़ते हैं। He bent low to touch my feet, वो झुका मेरे पैर छूने के लिए। May you get married soon, I said, blessing him, और मैंने कहा अरे जल्दी से शादी वादी हो जाए तुम्हारी, जीते रहो। After exchanging a few pleasantries I left, और ये थोड़ी मोड़ी प्लेजेंट्रीज की भाई नमस्कार आशीर्वाद और इन सब के बाद मैं वहां से चला गया। चलो यहां तक की स्टोरी समझ में आई अभी तक, या कोई दिक्कत आ रही है अभी भी? आ रही है क्या कोई दिक्कत? चलो। That afternoon when I was resting, उस दोपहर जब मैं आराम कर रहा था, Ranga came to my house with a couple of oranges in his hand. तो रंगा जो है वो मेरे पास आता है कुछ ऑरेंजेस लेकर खुद के हाथ में। A generous, considerate fellow, एक बेचारा प्यारा सा, कंसिडरेट मतलब कंसर्न, थॉटफुल, अच्छा समझदार बच्चा। It would be a fine thing to have him marry, settle down and be of service to society, I thought. मुझे लगा कि ये बहुत अच्छी चीज़ होगी अगर इसकी शादी वादी होती है, ये सेटल डाउन हो जाता है तो ये एक सोसाइटी के लिए अच्छा काम होगा। For while we talked about this and that, थोड़ी देर के अंदर तो हमने इधर उधर की बातें की। Then I came to the point, और उसके बाद मैं सीधा मुद्दे पर आया। Rangappa, when do you plan to get married? Rangappa, कब का प्लान है तुम्हारा शादी वादी का? I am not going to get married now, he said. उसने कहा कि भाई अभी मेरा कोई प्लान नहीं है शादी वादी का। तो हमारे ऑथर जी पूछते why not, क्यों भाई क्यों नहीं है? I need to fix the right girl. वो कहता है कि भाई अभी मुझे सही लड़की का चुनाव भी तो करना है। I know an officer who got married only 6 months ago. मैं जानता हूं एक ऑफिसर को जो अभी 6 महीने पहले ब्याह करवाया था उसने अपना। He is about 30 and his wife is 25. वो कम से कम 30 साल का है और उसकी बीवी 25 साल की है, ऐसा मुझे बताया गया। They will be able to talk lovingly to each other. वो एक दूसरे से बहुत प्यार से बात करते हैं। Let's say I married a very young girl, और मान लो मैंने एक बहुत ही जवान लड़की से शादी कर ली।
She may take my words spoken in love as words spoken in anger. और हो सकता है कि वो मेरी गुस्से की बात को भी बहुत ज्यादा प्यार में समझ ले। Recently a troupe in Bangalore staged the play Shakuntala. अभी अभी वो एग्जाम्पल देता है कि अगर मैं आपको बताऊं ना कि अभी अभी एक प्ले हुआ था, प्ले पता है ना आपको क्या होता है कि हम लोग ये स्टेज वगैरह पे करते हैं ना नाटक, वो तो कह रहे हैं कि अभी अभी ना एक प्ले हुआ था स्टेज्ड द प्ले शकुंतला, जिसका नाम शकुंतला था। There is no question of Dushyant falling in love with Shakuntala if she were young. कह रहा है कि हो ही नहीं, अगर शकुंतला जवान होती ना तो दुष्यंत उसके प्यार में कतई नहीं पड़ता। Like the present day brides is there, जैसे कि आजकल की ब्राइड्स होती हैं, होता है क्या ऐसा? What would have happened to Kalidasa's play? और उसके बाद कालिदास के प्ले का क्या होता? If one gets married, it should be a girl who is mature. अगर किसी आदमी को शादी करनी है तो वो लड़की जो है वो मैच्योर होनी चाहिए। Otherwise one should remain a bachelor. Otherwise उसको हमेशा कुंवारा ही रहना चाहिए। That's why I'm not marrying now. और इसीलिए मैं अभी शादी नहीं कर रहा। ठीक है भाई। Is there any other reason? क्या इसके अलावा कोई और भी कारण है? A man should marry a girl he admires. तो वो कहता है कि एक इंसान को एक ऐसी लड़की से शादी करनी चाहिए जिसे वो एडमायर करे, पसंद करे, तारीफ करे, उसको मतलब उसे लगे कि हाँ यार ये, ये मेरी बीवी बननी चाहिए। ठीक है। What we have now are arranged marriages. अब हमारे पास क्या है? हमारे पास अरेंज मैरिजेस हैं। How can one admire a girl with milk stains on one side of her face and wet, wetness on the other, और so young that she doesn't even know how to bite her fingers? वो कह रहा है कि यार इतनी ज्यादा जवान लड़की से शादी करके क्या फायदा है जिसके एक तरफ तो हम कहें कि दूध के निशान है, ठीक है, दूसरी तरफ मतलब वो एक तरह से कह रहा है कि बहुत ज्यादा छोटी बच्ची का वो जिक्र यहाँ पर कर रहा है कि जिसको, अ, नाखून कैसे काटने हैं या फिर जिसे कुछ भी नहीं पता, ठीक है, इस तरीके से वो बोल रहा है। One a neem fruit the other a bitter gourd. कह रहा है एक तो बिल्कुल ही, अ, एक तो करेला और ऊपर से नीम चढ़ा। One a neem fruit the other a bitter gourd. एक तो करेला और ऊपर से नीम चढ़ा। एग्जैक्टली रंगा सेड लाफिंग। वो कह रहा है बिल्कुल सही। कह रहा है एक तो वो छोटी उम्र में और ऊपर से ये हरकतें उसकी, वो कुछ नहीं समझेगी, एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, क्यों शादी करनी है। I was distressed that the boy who I thought would make a good husband had decided to remain a bachelor. मैं इससे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ गया कि जो लड़का मैंने सोचा था कि एक बहुत अच्छा हस्बैंड बनेगा वो तो कुंवारा रहने की बात कर रहा है। After chatting for a little longer Ranga left. और थोड़ी सी देर बात करने के बाद रंगा वहां से चला गया। I made up my mind right then that I would get him married. और उस समय मैंने अपना दिमाग बना लिया था। ये वो है, ये बिचौलिए होते हैं ना कि हमारे रिश्तेदार जो होते हैं, भाई तेरी तो शादी करवानी है, पढ़ लिख लिया लिख लिया, अब तो शादी होनी ही चाहिए। पीछे पड़ जाते हैं, नहीं नहीं शादी कर लो, शादी कर लो, पढ़ाई हो गई, जॉब लग गई, शादी कर लो। ये वही अंकल है, मैंने ठान लिया तेरी तो ब्याह करवा के रहूंगा मैं, यही बात है बस।
Rama Rao's niece, a pretty girl of 11, Rama Rao की भतीजी जो कि एक बहुत ही सुंदर लड़की थी 11 वर्ष की, had come to stay with him, वो उसके साथ वहां रहने आई। She was from a big town, वो एक बड़े शहर से थी। So she know, knew how to play the veena and the harmonium, और वो जानती थी कि वीणा कैसे बजाते हैं, हारमोनियम कैसे बजाते हैं। She also had a sweet voice, और उसकी बहुत ही अच्छी प्यारी सी आवाज़ थी। Both her parents had died, उसके दोनों माता पिता मर चुके थे। And her uncle had brought her home, और उनके अंकल उसे अपने घर ले आए थे। Ranga was just the boy of her and she the most suitable bride for him. Ranga है इसके लिए परफेक्ट लड़का और रंगा के लिए हमारी ये लड़की है perfect. Since I was a frequent visitor to Rama Rao's place, the girl was quite free with me, कि मैं अक्सर रामा राव के घर जाता आता रहता था, इसीलिए वो लड़की अच्छी, मतलब घुले मिले हुए थे, हम जानती थी हमें। I'm com- I completely forgot to mention her name. अरे इतनी सारी बातें बता दी, मैं तो पूरे तरीके से भूल ही गया था उसका नाम बताना। रत्ना it was. रंगा लड़का है, रत्ना लड़की है। The very next morning I went to their house and told Rama Rao's wife. तो अगले ही दिन मैं कहाँ गया? मैं रामा राव के घर पर गया और उसकी बीवी को बताया, I'll send some buttermilk for you, मैं तुम्हारे लिए कुछ छाछ भेजूंगा। Ask Ratna to fetch it. तो रत्ना को आप भेज दीजिएगा उसे लेने के लिए। Ratna came, it was a Friday. Ratna आई और ये शुक्रवार का दिन था। So she was wearing a grand sari, और शुक्रवार का दिन था और उसने बहुत ही महा, अ, लाजवाब साड़ी पहनी हुई थी। I told her to sit down in my room and requested her to sing a song. मैंने उसे बुलाया अपने रूम में और उससे गुजारिश की कि एक गाना गा के सुनाइए। I sent for Ranga, और मैंने रंगा को बुलाने के लिए भेज दिया। While she was singing the song, जब वो गाना गा रही थी, Krishna Murthy in front of my eyes, Ranga reached the door. Krishna Murthy जो है उसे लग रहा था कि जब वो गाना गा रही थी तो साक्षात कृष्ण मूर्ति जो है वो मेरे आंखों के सामने थे और रंगा जो है वो दरवाजे पर आ चुका था। He stopped at the threshold, और वो चौखट पर एकदम से रुक गया। ऐसे होता ना, एकदम फिल्मी सीन था यहाँ पे ऐसे। He did not want the singing to stop, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि वो जो आवाज़, वो जो गाना, वो जो मधुर गाना बज रहा है वो रुके। But was curious to see the singer, लेकिन बहुत ही उत्सुक था सिंगर जानने के लिए कि कौन सिंगर है। केयरफुली ही पीप्ड इन, बहुत ध्यान से उसने ऐसे झांक कर देखा। The light coming into the room was blocked, जो लाइट कमरे में आ रही थी वो एकदम से ब्लॉक हो गई। Ratna looked up and seeing a stranger here abruptly stopped. तो रत्ना ने देखा कि जो लाइट आ रही थी वो एकदम से रुक गई और एक अनजान आदमी को देख के वो एकदम से स्टॉप हो गई, गाना बंद कर दिया। Suppose you buy the best quality mango, मान लो तुम बिल्कुल परफेक्ट अच्छी क्वालिटी के मैंगो खरीदते हो। You eat it slowly, तुम धीरे धीरे उन्हें खाते हो। सेवरिंग द पील, उसको आराम से उसके उतारते हो, मतलब उसका जो छिलका है उसको उतारते हो before biting into the juicy flesh, जिससे पहले आपने अगर कटरीना कैफ की एड देखी हो स्लाइस की, तो जैसे वो मैंगो खाती है वही डिस्क्रिप्शन यहाँ पर देने की कोशिश की गई है। You do not want to waste any part of it, क्योंकि आप उसका एक भी अंश वेस्ट नहीं करना चाहते। Before you take another bite, और इससे पहले जब आप दूसरा बाइट लें, the fruit slips out of your hand and falls to the ground, तो वो फ्रूट आपके हाथों से स्लिप हो जाए और वो अगर जमीन पर गिर जाए, how do you feel, तुम्हें कैसा लगेगा? Ranga's face showed the same disappointment when singing stopped. और रंगा का जो श-, शक्ल थी रंगा की, वो वैसी ही हो जाती है जब आपको बड़े मजे आ रहे हैं उस आम को खाने में, उस फ्रूट को खाने में, और अगला बाइट लेने ही वाले उससे पहले वो फ्रूट नीचे गिर जाए और आपको ऐसे लगे शिट, ये क्या हो गया। ये वाला डिसअपॉइंटमेंट उसके फेस पे था जब रत्ना जो है वो गाना गाना बंद कर देती है। ठीक है, तो आज की क्लास में हम क्या करेंगे, हम मात्र इतना चैप्टर जो है वो कवर करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे का पार्ट जो है वो शुरू करेंगे। अब देखते हैं कि आगे इन दोनों की बात होती है या नहीं, ठीक है, और आगे इन दोनों की शादी भी होती है या नहीं, या प्यार में पड़ते हैं, लव स्टोरी शुरू होगी या नहीं, ये हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बच्चों आपको लिंक मिल जाएगा, कोई भी कंफ्यूजन है लिंक पर क्लिक करो, पीडीएफ डाउनलोड करो, notes मिल जाएंगे। कंफ्यूजन है कमेंट करो, रिप्लाई जरूर मिलेगा आपके डाउट का। और ये है आपका टाइम टेबल आपके सामने, सो टाइम टेबल का ले लो स्क्रीनशॉट, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और सारी क्लासेस अटेंड करो टाइम टू टाइम। सो जानने के लिए आगे की कहानी देखते रहिए doubtnut की live classes. तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।